हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहें हमारे साथ, सब्सक्राइब करें दिलक और ये शुपकार ले, तुम से बहतर और कौन कर सकता है, क्योंकि तुम इस पुत्र की दादी भी हो, और एक महान तपस्विनी भी, मैं ये सोच रहा था, कि आपने मुझे सारा ग्यान दिया, पर ये नहीं बताया, कि मुक्ति क्या होती है, पुत्रबरबरिक, मुक्ति मनुष्य के जीवन का परम उद्देश होता है, जिसे पाकर, मनुष्य जीवन, और मृत्यों के चक्र से मुक्त हो जाता है, आप मुझे कोई ऐसा तरीका बताए, जिसे मैं शीग रही, मुक्ति पा सकूँ। पुत्र बर्बरिक, यदि किसी मनुष्य को प्रभु के हाथों मृत्यू आ जाए, तो उसकी आत्मा तुरंट प्रभु में लीन हो जाती है, और उसे मुक्ति मिल जाती है. अच्छा, ये तो बहुत सरलुपाय है, मैं प्रभु श्री कृष्ण से जाकर युद्ध करूँगा, और वो मुझे मार डालेंगे, फिर मैं जन्म जन्मंतर की चकर से मुक्ति हो जाऊँगा. बरबरिक, भगवान श्री कृष्ण किसी को अकारण ही नहीं मारा करते, और फिर वो तुमसे युद्ध क्यों करेंगे? मैं घोर तपस्या करके महानस्तुर का ठेर लगा दूँगा, और फिर श्री कृष्ण को मुझे से युद्ध करने के लिए विवश्च कर दूँगा, और फिर देखता हूँ, कि वो मेरा वद कैसे नहीं करते हैं? प्रभू, और कब तक मेरी परीक्षा लेते रहोगे? मैं आपके दर्शन के लिए युगो युगो तक युँ ही बैठी तपस्या करती रहोंगी, अब आपके दर्शन की प्यास सहन नहीं हो रही है प्रभू, कृपया दर्शन दीजिए प्रभू, मुझे दर्शन दीजिए कृपये दर्शन की प्रभू, मुझे izola द के प्रभू, मैं आपके प्रभू, मैं आपके प्रभू, आपके दर्शन के लिए प्रभू, मैं आपके दर्शन के नहीं दुएमगे। मैंने आपको पहचान लिया, प्रभू, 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 आपने मुझे दर्शन देके, मेरी मनु कामना पूरी कर दी, प्रभू, मैं धन्य हो गई, प्रभू, मैं धन्य हो गई, मेरी तपस्या सफल हो गई, प्रभू, मेरा जीवन सफल हो गया, प्रभू, मेरा जीवन प्रफल हो गया। उठो वज्ट्सु प्रभू, भगवान शेव का कर्थन सत्य हो गया। उन्होंने मुझे कहा था कि आप मुझे एक दिन दर्शन अवश्य देंगे। देवी हिडंबा, मैं तुम्हारी तपस्या से बहुत प्रसंद हूँ। भगवान शेव ने जो दर्शन देने के लिए भविश्वानी की थी, वो दिन आज का ही दिन है। तो फिर आज मैं तुम्हें दर्शन कैसे नहीं देता। प्रभू, आपके दर्शन करने के बाद तो मैं आँखे बंद करके कल पांथ तक आपकी तपस्या कर सकती हूँ। नहीं देवी हिदंबा अब तुम्हें इसे कान तुम्हें तपस्या करने की कोई आवश्यक्ता नहीं है अब तुम संसार में रहकर भी तपस्या कर सकोगी संसार में रहकर तपस्या पर तु ये कैसे संभव है प्रभू यही बताने तुम्हें तुम्हें आया हूं वीर घटोतकच तुम दोनों प्रकट हो जाओ सुखी भावा पुत्र काम कंटका तुम भी आशिर्वात गरहन करो सुखी भावा परन्तु ये सुन्दरी कौन है ये प्राग जोतिशपुर की युवरागी काम कंटका है तुम्हारी होने वाले बहु और इसी के विवा के लिए हम तुम्हें इंदरपस्त ले जाने आये हैं परितु प्रभु आप तो अभी तपस्या की बात करें थे और ये सब तो मुझे घर घरस्ती के और ले जाएगा इसलिए तो मैंने तुम्हें कहा था कि अब तुम्हें संसार में रहकर ही तपस्या करना है देवी हीडिमबा सच तो ये है कि विवा के बाद तुम्हारी बहु कटोतकच के पुत्र के रूप में एक धर्मात्मा और महान योध्धा को जन्म देने वाली है सच प्रभु हाँ और काम कंटका के पुत्र को धर्मात्मा बनाने का दायत्व मैं तुम्हें सौंपता हूँ और ये शुपकाले तुमसे बहतर और कौन कर सकता है क्योंकि तुम इस पुत्र की दादी भी हो और एक महान तपस्विनी भी खटोचकच के पुत्र बरबरीक की शिक्षा और दिक्षा ही वो तपस्या है जो तुम्हें इस संसार में रहकर करनी है मैं आपकी आज्या का पालन करूंगी प्रभु जब काम कंटका ने भगवान शिर कृष्ण के आशिरवादा नुसार एक सुन्दर बालक को जन्म दिया तो दादी हिडिंबा ने वासुदेव के आदेश अनुसार बरबरीक को एक धर्मात्मा बनाने के लिए उसे अच्छी अच्छी कहानिया सुना कर उसमें धार्मिक संस कार सींचने लगी पुत्र बरबरिक सो तो नहीं गए नहीं दादी मा सोच में पड़ा था सोच में क्या सोच रहे थे मैं ये सोच रहा था कि आपने मुझे सारा ग्यान दिया पर ये नहीं बताया कि मुक्ति क्या होती है पुत्र बर्बरिक, मुक्ति मनुष्य के जीवन का परम उद्देश्य होता है, जिसे पाकर मनुष्य जीवन और मृत्यों के चक्र से मुक्त हो जाता है, और परमात्मा में लीन हो जाता है, और थात उसे अपने पाप और पुण्य के कर्मों का फल भोगने के लिए फिर जन्म नहीं लेना पड़ता परंतु ये मुक्ती प्राप कैसे होती है मनुष्य यदि कर्मों के फल को त्याग दे निरासक्त हो जाए तो मुक्ती प्राप्त हो जाती है परंतु बर्बरिक इस तरह की मुक्ती प्राप्त करने के योग्य बनने के लिए मनुष्य को कई कई जन्म लेन पड़ते हैं यह तो बड़ा लंबा चक्र है प्रभु की आत्मा में लीन होने के लिए मेरी आत्मा न जाने कब से तड़प रही है आप मुझे कोई ऐसा तरीका बताएं जिसे मैं शीग रही मुक्ति पा सकूँ पुत्र बरबरिक यदि किसी मनुष्य को प्रभु के हाथों तो उसकी आत्मा तुरंट प्रभु में लीन हो जाती है और उसे मुक्ति मिल जाती है अच्छा यह तो बहुत सरलुपाए है मैं प्रभु श्री कृष्ण से जाकर युद्ध करूँगा और वो मुझे मार डालेंगे फिर मैं जनम जन्मांतर की चकर से मुक्त हो जाऊंगा उनके पास तो सुदर्शन चक्र है जिसका तोड किसी के भी पास नहीं है मैं घोर तपस्या करके महानस्तुर का ठेर लगा दूँगा और फिर श्री कृष्ण को मुझसे युद्ध करने के लिए विवश्च कर दूँगा और फिर देखता हूं कि वो मेरा वद कैसे नहीं कर परवरीक की लगातार तपस्या से प्रसंद होकर नव तुरगा ने अपने नौ रूप उसे दिखाए और इतना बल दिया जितना बल तीनों लोपों में किसी के पास नहीं था इसके बाद माता दुरगा ने बरबरीक को सला दी कि वो उसी स्थान पर और तप करे क्योंकि वो सिध्ध स्थान है तुम्हारी तपस्या से सिध्ध माता यदी प्रसंद हो गई तो वो भी तुम्हें वर्दान देंगी सिध्ध माता ने बरबरीक को वासुदेव अस्त्र प्रदान किया और गणपती से संबंदित सारी विद्याओं को और अस्त्रों को प्रदान किया इस पर भी बरबरीक को संतुष्टी नहीं हुई तो वो और अधिक तपस्या करके देवी सिध्धाम्रिका से अपराजिता वैशनुदी महा विद्या प्राप्त करके अजे बन गया इन सारी विद्याओं और अस्त्रों से संपन्न होने के बाद एक दिन जब कुरुक्षेत्र में कौरों और पांडों की सेनाए आमने सामने डेरा डाल रही थी तब बरबरीक भी युद्ध में भाग लेने के लिए अकेला ही कुरुक्षेत्र की ओर चल दिया ठैरी विप्रवार्व प्रणान ब्रह्मान देवता कल्यान हो वच्छ कल्यान हो हे ब्रह्मान देवता आप और रनभूमी पर मैं मैं पांडवों का प्रोहित हूं कि तो आप आप बरबरीक है ना हाँ पर आप मुझे कैसे जानते हैं मैं तो हर किसी को जानता हूं यू समझ लो मुझसे कुछ भी चुपा नहीं है कि तुम एक महान युद्धा हो जो इस युद्ध में भाग लेना चाहते हो है ना मैं इस युद्ध में अवश्य भाग लूँगा ब्रामन देवता परन्तों इस समय नहीं अब नहीं तो फिर कब मैंने निर्बलों की साहता करने का व्रत लिया है और और पांडों में से जिसकी भी पराजय होगी उसी पक्ष से मैं युद्ध करूंगा और तुम एक ही पल में इस महा युद्ध को समाप्त कर दोगे है ना हाँ आप तो सच मुष सब कुछ जानते हैं हाँ सब कुछ जानता हूँ इसलिए तो युद्ध का आरम बहुने से पहले तुम से मिलने आया हूँ परन्तु तुम तो अकेले हो तुम्हारी सेना कहा है अकेला ही आया हूँ तुम अकेले हो और इस महा-युद्ध को पल भार में समाप्त करने के महत हों कांक्षा भी रखते हो ये मेरी महत्व कांख्षा नहीं सिर्ण विश्वात बाक मिवश्वास और अपने बल पर अपने सामर्थ पर अपनी युद्ध विद्ध्य और अपनी तमस्या पर पूर्ण विश्वास है बड़े आश्चर की बात है तुम युद्ध करना चाहते हो तुम्हारे पास कोई सेना भी नहीं है और मैं देख रहा हूं तुम्हारे तुनीर में केवल तीन ही बाण है अश्चर की कोई आश्चता नहीं बरामन देता इस महाउध को समाप करने के लिए तुम्हे एक ही बाण की आवशक्ता है तीक बां तो बहुत हुए केवल एक ही बार्ण से तुम इस महायुद्ध को समाप्त कर दोगे अरे भाई मैंने ऐसा न कभी देखा है न कभी सुना है कहीं ऐसा तो नहीं बर्बरिक कि आपको कोई अलोकिक शक्ति प्राप्त है आप ठीक समझने ब्रामन देवता सिद्ध माता से मुझे अप्राजिताव वैश्टवी महाविद्या प्राप्त है कि सिद्ध्या के कारण मैं आजय हो गया हूं मेरा वद्ध कोई नहीं कर सकता कोई भी नहीं आपको विश्वास नहीं होरा ब्रामन देवता है कि होगा भी कैसे आपने मेरा कमाल जो नहीं देखा है ठीक है मैं अपनी विद्ध्या का प्रदर्शन आपके सामने करता हूं तो आपका संदय विश्वास में बदल जाएगा अरे भाई बर्बरिक तुम्हारा य देखने योगी है दिखाओ दिखाओ ना जल्दी दिखाओ आवश्या चलिए हाँ चलिए हाँ चलिए यह पेड़ देख रहे हैं आप हाँ हाँ देख रहा हूं कितने पत्ते हैं इस पेड़ पर अंगिनत अंगिनत जैसे कुरुक्षेत्र में कठा होने वाले वीरों और महावीरों को गिना नहीं जा सकता उसी तरह ना मैं अपने एक ही बांड के प्रहार से इस पेड़ के सारे पत्तों को निशाना बनाता हूं एक ही बांड से हुँ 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 झाल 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 हे ब्राह्मन देवता, अब तो आपको विश्वास हो गया होगा, कि एक ही पल में एक ही बान से, जिस प्रकार मैंने पेड के विविन पत्तों को अपना निशाना बनाया है, उसी तरह युद्ध में, मैं एक ही बान से, इद्रोरी सेना के सारे युद्धाओं, और सेना पतियो कर सकता हूं, अब हुआ है, अम मुझे विश्वास हो गया है, पूर्ण विश्वास हो गया है, कि तुम एक ही पल में इस युद्ध को समाप्त कर सकते हो, प्रंदू विप्रवर, आप मेरी विद्या का प्रदर्शन देखकर चिन्ता में क्यों पढ़ गया है, अं, अरे, त महाविनाशक विद्या ही मेरी चिंता कारण है चिंता कारण हाँ आपकी चिंता कारण यदि मैं किसी निर्बल का साथ दूं तो इसमें चिंता केसी निर्बल का साथ देना ही तो धर्म है प्रश्ण निर्बल और बल्वान का नहीं है प्रश्ण है कि कौन सा पक्ष धर्म पर है और कौन सा अधर्म पर है ब्रामन देवता आपकी अगूर और गहन बाते मेरे मस्तिक्ष में नहीं आती मैं तो क्यों इतना जानता हूं कि मुझे निर्बल का साथ देना चाहिए क्योंकि मेरी दादी हिडिम्मा ने बश्पन से मुझे यही शिक्षा दी है चाहे वो अनुचित यह आप जानिये क्या ब्रामन है यह आपका धर्म है मेरा धर्म तो अपनी दादी की आग्या अनुसार अपने धर्म का पालन करना है इसकी मैं पृतिज्ज्या कर चुका हूं और अपनी प्रतिज्ज्ज्य अवश्यपूरी करूँगा चाहे कुछ भी हो जाए प तेना आप मुझे क्या रोकेंगे, आप तो एक निहत्ते ब्रामन है। मैं तुम्हें आवश्य रोक सकता हूँ, तुम नहीं जानते हो, कि मैं कौन हूँ। आप कोई भी हो, परन तुम मेरा बाल भी बाका नहीं कर सकते। छोड़ दो यह धर्मी, मैं तुम्हें अधर्म के रास्ते पर आगे नहीं बढ़ने दूँगा। तुम पागल तो नहीं हो गए हो, तो बरबरिक का रास्ता रोक रहे हो, जान प्यारी नहीं है क्या, भूल के मेरे बान की महाविनाशक शक्ति को। तुम मुझे क्रोध दिला रहे हो, शक्ति मैं भी दिखा सकता हूँ। अच्छा, तो एक निर्बल ब्राह्मन मुझे अपनी शक्ति से डरा रहा है, दिखाँ अपनी शक्ति, मैं भी देखता हूँ कि तुम मुझे कैसे रोक सकते हो। लुग जा बरबरिक। ये ब्राह्मन देवता, आपको कौन सी ऐसी शक्ति पर इतना गुमान है, हाँ, काउन सी शक्ति पर, कहीं आप उन पाचों पांड़ों और उनकी विशाल सेना पर तो नहीं इत्रा रहे हैं, जो कौरों को पराजित करने वाले हैं, हम, ठीक है, मैं अभी इसी समय, शक्ति शा से सदा के लिए धर्ती पर सुला देता हूँ, बर्बरीक, चलाने से कुछ नहीं होगा, ब्रामन देवता, अब आप मुझे नहीं रोक सकते, मेरे तुनीर से निकला हुआ तीर कभी वापस नहीं आता, मैं पांचों पांड़ों को अपने तीर से मार कर, लाखों के प्रान बचाने जा रहा हूँ, मैं निर्बल कौर्वों को विजई बनाने जा रहा हूँ, ना, मैं अपनी प्रतिग्या पूरी करने जा रहा हूँ प्रतिग्या रहा हूँ आहा हूँ आए आज Förव आज़ आज अर्व आज हूँ और परबरीक था इस तुम्हे निर्भल परन्त अधर्मियों का साथ देने की प्रतिग्या पूरी करने के अपने पागल से मुझे विवश्च कर दिया कि मैं अपने हाथों तुम्हारा वद करतूं प्रभू आपने अच्छा ही किया जो मेरा वद्ध अपने हाथों से कर दिया यही तो मेरी इच्छा थी जिसकी पूर्ती के लिए मैं यहां आया था परभू मैंने तो आपको प्रह्मन के वेश में पहले ही पहचान लिया था कि शमा करें परभू मैंने ही जानबूच कर आपको करोद दिला कर विवश कर दिया था ताकि आप मेरा वत्त कर दें इसलिए मैंने अपनी अप्राजिता वैश्टिमी विद्या का प्रदर्शन किया था आपके हातों मेरे वत को संभव बनाने के लिए ही तो मैंने बड़े परिश्रम से ये विद्याप्राप की थी प्रभू जानते हैं प्रभू मेरी वो आकांग्षा जो बच्पन से ही मेरे मन में भल भूल रही थी जानता हूं बच्पन में तुम्हारी दादी मां हिडिम्बा ने तुम्हें बताया था कि मोक्ष का सबसे सीधा और सहज रास्ता यही है कि तुम मेरे हाथों अपने प्राण्त आत्तो धन्य है प्रभू मोघ करना चाहता बरबरीक, तुमने बड़ी तपस्या से जो अस्त्र प्राप्त किये थे, मुझसे युद्ध करने के लिए, ताकि मैं तुम्हारा वद कर सकूँ, उसी तपस्या और मुक्ति के लिए तुम्हारी लगन ने तुम्हें मौक्ष के योग के बना दिया। विधी ने तुम्हारे मौक्ष का यही समय तैय किया था, इसलिए तुम मुझसे मिले और मैंने तुम्हारा वद कर दिया। तो फिर आपके हातों प्रान त्याग कर मुझे मुक्टी मिल गई ना प्रभू। प्रभू, आपने मेरी सबसे बड़ी इच्छ तो पूरी कर दी। परंतु परमधान को प्रस्तान करने से पहले मैं चाहता हूं कि आप मेरी अंत्रमिछ भी पूरी करके मुझे अनुग्रहित करें। कहो वद्स। प्रभू, मैं धर्म और अधर्म के इस महायुद्ध में धर्म को अधर्म पर विजयप्राप करते हुए देखना चाहता हूं। धर्म के मार्क पर आप पांड़ों का सारथ्य कैसे करते हैं। असीन शक्तिशाली, गौर्वों की विशाल सेना को पराजित करने का जो चमतकार आप दिखाने वाले हैं। मैं उस चमतकार को देखना चाहता हूं प्रभू। मैं आपकी लीला देखना चाहता हूं प्रभू। मुझे अनुग्रहित कीजिए। वच्स बर्बरीक, युद्ध के आरंभ से समाप्ति तक तुम्हारा ये कटा हुआ सर जीवित रहेगा। और तुम संपूर्ण युद्ध को देख सकोगे। तथास तू। भगवान श्री कृष्ण के वर्दान के कारण बर्बरीक, कौरो पांडों का महा युद्ध देखने की अपनी आकांक्षा पूरी कर सका। तू करेंकिया, प्दोर। युद्धेर । युद१ध लंगरो अल्वार पूर। इक का जो खुद्धेर देली हुआ capita का महा युद्ध से में OC